दोस्तों अगर आप भी debit card यानी कि ATM card का, credit card का इस्तेमाल करते हैं तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखना, ध्यान से समझना, क्योंकि दोस्तों हो सकता है कि आपके साथ भी fraud हो जाए। क्योंकि दोस्तों लगभग आज के टाइम में हर कोई जो है अपना ATM card का, credit card का, debit card का यूज़ करता है, लेकिन आपके जो debit card में, credit card में वाईफाई का पेमेंट सिस्टम मिलता है, यानी कि वाईफाई का आपने अक्सर निशान देखा होगा debit card पर कुछ इस तरीके से, तो यहाँ पर इसके बहुत सारे फ़ायदे भी हैं, लेकिन दोस्तों इसके नुकसान भी है। अब मैं आपको नुकसान बता देता हूँ कि नुकसान इसका ये है कि मान के चलिए कि आपका ATM card, credit card कहीं गिर गया और आप कहीं आपने भूल गए आप, या फिर हो सकता है कि आपका चोरी हो गया, तो उसके थ्रू जो है एक बार में पाँच हज़ार रुपये कोई भी निकाल सकता है बिना आपके ATM पिन के, बिना ओटीपी के। जी हाँ दोस्तों, और इससे आपको कैसे बचना है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, बस वीडियो को ध्यान से और पूरा समझना। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नवीन है, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Humsafar tech. तो देखिए दोस्तों, जो भी हमारे पास debit card होता है, credit card होता है, उसमें जो ये वाईफाई का निशान होता है ना, ये काम करता है एनएफसी टेक्नोलॉजी के थ्रू। बस यहाँ पर क्या होता है कि आप जो है किसी भी पीयूएस मशीन में जाएंगे और जैसे आपने स्वाइप मशीन देखा होगा, आपको बस कार्ड इस तरीके से टच करना है और आपका पेमेंट इजीली हो जाता है। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि WiFi payment के थ्रू आप एक बार में पाँच हज़ार रुपये की ट्रांजैक्शन कर सकते हैं बिना ओटीपी के और बिना ATM पिन के। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पहले इसकी लिमिट दो हज़ार रुपये की थी और अब इसकी लिमिट एक जनवरी सन दो हज़ार इक्कीस से आरबीआई ने यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इसकी लिमिट पाँच हज़ार रुपये कर दी, जिसको हम कॉन्टैक्टलेस पेमेंट भी कहते हैं। अब दोस्तों जो WiFi payment सिस्टम है ना, इसके बहुत सारे फ़ायदे भी हैं, लेकिन आपको पता है जैसे कि कुछ चीज़ के फ़ायदे हैं तो किसी चीज़ के नुकसान भी होते हैं। तो फ़ायदे तो ये है कि आपको आपका टाइम की बचत होती है, आपको बार बार ओटीपी नहीं देना पड़ता है किसी को, आप डायरेक्टली जो है इस तरीके से कार्ड लगाएंगे, पेमेंट इजीली हो जाता है। लेकिन दोस्तों अगर आपका ATM card कहीं खो जाता है या फिर आप कहीं इसको भूल जाते हैं और किसी भी पर्सन को अगर आपका ATM card, credit card मिल जाता है तो वो डायरेक्टली जो है किसी भी पीओसी मशीन से यानी कि स्वाइप मशीन से पाँच हज़ार रुपये की एक बार में पेमेंट कर सकता है बिना ओटीपी के। तो आपको कैसे इससे बचना है, चलिए अब वो जानते हैं। और यार गाइस, आप एक चीज़ भूल जाते हो वीडियो को लाइक करना, तो यार फटाफट से एक लाइक ज़रूर कर दो। तो अभी दोस्तों मैं आपको इंडिया के सबसे बड़े बैंक यानी कि SBI State Bank of India का आपको एग्जाम्पल बता रहा हूँ। हो सकता है आपका बैंक खाता किसी अदर बैंक में है, HDFC bank, ICICI bank, PNB bank या किसी भी अदर बैंक में आपका अकाउंट है, तो process सभी का सेम है। इस वीडियो को ध्यान से समझना।
और आप अपने मोबाइल बैंकिंग की एप्लीकेशन से जो है इसको turn off और turn on कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर मैं आपको एग्जांपल SBI का अकाउंट दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर मैं योनो SBI application को सबसे पहले लॉगिन कर लेता हूँ। तो अभी मैंने यहाँ पर लॉगिन कर लिया है, लेकिन दोस्तों अगर आपका अदर बैंक अकाउंट है तो आप अपने मोबाइल बैंकिंग को यहाँ पर लॉगिन कर लेंगे। अब आप आएंगे सबसे नीचे तो आप देखेंगे यहाँ पर ऑप्शन है सर्विस रिक्वेस्ट। आपको सर्विस रिक्वेस्ट के ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको नजर आएगा ATM slash debit card. दोस्तों बता दूं कि debit card ATM card same होता है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है ATM slash debit card. और हो सकता है कि आपके अगर मोबाइल बैंकिंग यूज़ कर रहे हो अपना बैंक का, तो वहाँ पर आपको डेबिट कार्ड सर्विस का भी ऑप्शन दिखेगा, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो यहाँ पर हम जैसे क्लिक करेंगे, यहाँ पर मुझे अपना सिक्योरिटी रीजन की वजह से अपना प्रोफाइल पासवर्ड को एंटर कर लेता हूँ और यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ। लॉगिन करते ही आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन नजर आएंगे, जैसे कि आप अपने ATM card को ब्लॉक कर सकते हैं और आप मैनेज कार्ड कर सकते हैं। इसके अलावा आप नए कार्ड की रिक्वेस्ट डाल सकते हैं और एक्टिवेट आप अपने कार्ड को देख सकते हैं। तो अभी हमें जो POS payment system होता है ना, wifi payment सिस्टम, उसको हमें turn off करना है, यानी कि बंद करना है और खोलना है। जब दोस्तों आपको ज़रूरत होगी ना, तो आप डायरेक्टली उसको तुरंत एक मिनट के अंदर अंदर जो है ऑन कर लीजिएगा और उसके बाद बंद कर लीजिएगा, क्योंकि बंद करने का फ़ायदा ये है कि अगर आपसे गलती से आपका ATM card credit card खो जाता है तो आपका कोई भी पेमेंट नहीं कर पाएगा। तो आपको मैनेज कार्ड के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। हमने क्लिक कर लिया है। अब मैं यहाँ पर सेलेक्ट करूँगा सेलेक्ट अकाउंट, यानी कि मुझे अपने बैंक अकाउंट को यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा और उसके अलावा यहाँ पर आपको अपने कार्ड को सेलेक्ट करना है। अब आप देखेंगे यहाँ पर एक ऑप्शन है मैनेज यूजर्स, तो आपको क्लिक करना है मैनेज यूजर्स के ऊपर। और यहाँ पर क्या आपको यहाँ पर मैनेज करना है, जैसे कि ATM debit card transaction. अगर आप चाहते हैं कि आपके जो ATM card के ट्रांजैक्शन है सबको ब्लॉक करना चाहते हैं तो उसको आप ऑफ कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर ई कॉमर्स का भी, POS का भी और यहाँ पर डोमेस्टिक यूजेस का भी, इंटरनेशनल यूजेस का भी कर सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आप यहाँ पर इंटरनेशनल यूजेस, तो इसको भी आप हमेशा ऑफ रखिएगा, क्योंकि जो इंटरनेशनल वेबसाइट होती है ना, वहाँ से जो लोग शॉपिंग करते हैं वो भी आपका कार्ड जो है यूज़ कर सकते हैं और आपके साथ fraud हो सकता है, क्योंकि वहाँ पर OTP की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। तो अभी हम बात कर रहे थे POS payment की, यानी कि WiFi payment की। तो यहाँ पर है POS merchant transaction, तो आपको इसको turn off करना है, यानी कि ऑफ करना है। जैसे आप ऑफ करेंगे, नीचे से आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपके नंबर पर OTP आएगा बैंक की तरफ से, वन टाइम पासवर्ड। उस OTP को आप यहाँ पर फिलअप करेंगे और सबमिट पर क्लिक कर देंगे। तो अभी आप देख पाएंगे कि यहाँ पर हमारा ये एक्सेप्ट हो चुका है और हमने जो अपना WiFi payment सिस्टम है ना, इसको अभी turn off कर लिया है और जब मुझे यूज़ करना होगा तो मैं इसको ऑन कर दूंगा। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से अपने debit card credit card fraud से बच सकते हैं।